नमस्कार, we are regularly doing press conferences, अब हर मतलब 3-4 दिन हमारा press conference होता है, मगर प्रधानमंत्री press conference नहीं करता है, घवी मतलब अपने आपको जो देश की मीडिया है, उनके सामने हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री एक्स्पोज नहीं होना चाहते हैं, काफी समय से हम राफाइल हवाई जहाज की डील में ब्रश्टाचार की बात करने हैं, और ये निया किस्सा नहीं है, अब ये एक-दो सालों से ये बात्ची चल रही है, और हमारी 3-4 हमारे सवाल है, एक सवाल है कि 526 करोर रुपए के हवाई जहाज को 1600 करोर रुपए में क्यों खरीदा गया, दूसरा सवाल है, हिंदुस्तान Aeronautical Limited से कॉंट्रैक्ट छीन कर अने लंबानी को कैसे दिया गया, 30,000 करोर रुपए का अफसेट कॉंट्रैक्ट, अने लंबानी को क्यों मिला, H.L. Bangalore के पास जमीन है, H.L. Bangalore के पास रेप्यूटेशन है, H.L. Bangalore हवाई जहाज बनाती है, अने लंबानी को H.L. से छीन के आपने क्यों दिया, हिंदुस्तान के युवाफ से रोजगार क्यों दिया, उसके बार, हिंदुस्तान में रोजगार की कमी है, आपने फ्रांस की सरकार को कहा कि आप भाया, हवाई जहाज फ्रांस में बनागी है, और 36 हवाई जहाज की ज़रुदा है, तो ये हमारे सवाल है, और आपने वैसिलेशन सरकार का देखा, डिफेंस मिनिस्टर ने जब मोधी जी फ्रांस गए वापिस आए, डिफेंस मिनिस्टर ने सीधा बोला, कि देखिए, मुझे कुछ नहीं मालूँ है, मुझे नहीं मालूँ, प्रधान मंत्री को मालूँ है, फ्रांस में किया हुए, फ्रांस के राश्ट्रपती होलैंड कहते हैं कि नरेंद्र मोदी ने डाइरेक्ट हमें ओडर दिया है प्राइम मिनिस्टर विंडिया ने सीधा बोला वहिया अने लंबानी को देना है चत्ते जवाई जाज करीदने है और फ्रांस में बनेगा तो हम आपको केस प्रेजेंट कर रहे हैं और हम देश को केस प्रेजेंट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि सवाल सरकार को सवाल के जवाब देने हैं एक भी जवाब नहीं आता है magha defense minister sitarman 10 पहले कहती है हम पार्लिमेंट में प्राइस रखेंगे फिर कहती है प्राइसी the secret माक्रण। मंबएसंग chopping में आनन श्रमा जी के साथ बैठते हैं कहतें ayya price is a secret कहते नहीं price is not a secret, Hindustans के tax payer का पैसा है won't you इसक्रिट कैसे हो सकता है उसके बाद प्राइस निकलती है डैसल्ट की ब्रोशर में प्राइस साफ निकलती है 1600 क्रोल रुपए पैसा डैसल्ट को दिया तो यह हमारे सवाल है वैसिलेशन होता जाता है प्रजान मंत्री तो बोलते नहीं है अरुन जेटली जी बोलते है निर्मला सीतरमन जी बोलती है हमने जेपीसी मांगी कहा कि देखे जूरिस्डिक्शन पार्लिमंट का है करा दीजिए आइए सामने करा दीजिए ना अरुन जेटली जी का ट्वीट आपने देखा मैंने इनको ट्वीट किया कि चैलेंज किया कि कर अब क्या होता है आज Supreme Court अपने jurisdiction में judgment देती है और उस judgment से में तीन लाइन पढ़ना चाहता हूँ. The pricing details have however been shared with the Comptor and Auditor General hereinafter referred to as CAG and the report of the CAG has been examined by the Public Accounts Committee hereafter referred to as PSE. Only a redacted portion of the report has been placed before the Parliament and is in public domain. अब ये इस judgment का foundation है. मैं हिंदी में भी बोल देता हूँ. जो राफाईल अवाईजाज के pricing details हैं, कीमत के details हैं, उनको Comptor and Auditor General की report में लिखा गया है. और वो जो report है Public Accounts Committee जो Parliament की committee उसके साथ share किया गया है. ये भाईजों और बैनों judgment का foundation है. अब मेरे सामने खारगे जी बैठे हैं, और खारगे जी PSE committee के chairman है Parliament में. और आप लोग खारगे जी से सिधा पूछ लीजिए, क्या CAG report PSE committee में आई, नहीं आई? पार्लिमेंट में रखी गई? और इन्हों ने जो PAZ के chairman है, इन्हों ने CAG report अपनी जिन्दगी में देखी है. पूछ लीजिए, पूछें. देखिए, एक तो CAG के पास भी, उनका कोई comments नहीं है, और report नहीं है CAG का. CAG के जो प्याराज होते हैं, वो Public Accounts Committee को refer करते हैं. इसके बारे में ना CAG को पता है, आज मैंने डेपटी CAG को बुला कर पूछा, क्योंकि हमारी meeting भी थी आज, Public Accounts Committee की थीन बज़ें, उनको पूछा, ये कैसा आ गया, कैसा हो गया, क्या कोई फर्जी तो के किये नहीं मेरे signature, करके अगर कोई उतना एक्स्टैक्ट, जब CAG के पास नहीं है, Public Accounts Committee में आने का सव पेश करते हैं, Parliament में भी मैंने पेश नहीं किया, जब Parliament में आएगा, तभी Public Domain में आएगा, Public Domain में भी नहीं है, तो ये आया report कहां से, किसने दिया, और कानून ये कहता है, रूल ये कहता है, कि जब तक Parliament को report वो पेश नहीं किया जाएगा, तब तक किसी को भी उसके बारे म बोलने का अधिकार नहीं है और एक अफिडवेट के माफिक जब एविडंस कलेक्ट करते हैं तो हम उनका अफिडवेट भी लेते हैं कि ये जो चर्चा हो रही है कि इसको नहीं कहिना चाहिए जब तक हम पार्लमेंट को पेश नहीं करेंगे तो ये सब सत्य के भार हैं ये कैसा हुआ ये बहुत अजब चीज़ है और गजब चीज़ है ये हमारा हमको पब्लिक अकॉंट्स कमिटी में को वहाँ पर खींचा गया है ये अन्टूथ अब अब देखिए मैं मुझे काम करना पड़ेगा मुझे कैमरा इधर लाने पड़ेगा क्योंकि आप लोग मुस्कुरा रहे हो आप लोग हसुरे हो आपको सचाई दिखाई दे रही है अब मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि सुप्रीम कॉर्ट की जज्जमेंट जो उनका बेसिक फाउंडेशन है उसमें ये सवाल कैसे उठ रहा है ये कैसे हो सकता है कि सुप्रीम कॉर्ट की जज्जमेंट का जो फाउंडेशन है कि प्राइसिंग CAG की रिपॉर्ट में डिसकास होई है और यहाँ पीज़ी के चर्मन बैठे है और इनको CAG रिपॉर्ट आज तक नहीं दिखी पीज़ी कुमिटी में किचे को नहीं दिखी मकर सुप्रीम कॉर्ट को दिख गई मुझे समझ नहीं आ रही वा I'm seriously not able to understand you're you're laughing but I'm not able to understand because देखिए जब आप जूट बोलते हैं भाई और बहनों जब आप कोई जूट बोलता है तो कहीं ना कहीं कहीं निकलता है अब सरकार को हमें यह समझाना है कि यह जो CAG रिपॉर्ट यह है कहां कहां है हमें भी दिखा दे और ची जूट जयर्मन है कहें उनको भी दिखा दे या शायद को योडेश चल रही है कि किसी और वह यह तो उसकता है आज कि आज की तुर्य हमा चोई इक किसमी सदम्मों मेंकि मोधीर जी ने अपनी Kash Si बटा रख ही आ है मैं नहीं जानता हूं क्योंकि फ्रैंक्ली इंस्टिटूशन के ऐसी की तैसी करती है धजयां उड़ा दी मुझे समझ में रहा है एक तरफ एलेक्शन कमिशन कुछ कहता है दूसरी तरफ सुप्रीम कुछ कहता है दूसरी चार चीफ जसेस निकलते हैं मतलब सब की धजयां उड हिंदु से महीं घेडियो प्रदेश में आपका करजा माफ होने जा रहा है यह जो पैसा लिए इन चोरों ने यहापका लि आय और किसी का नी लिए और इन बातों में कोई नी फसने वाला है पूरा इंदुस्तान संजता है कि चोकीदार चोड है पूरा हिंदुस्तान समझत और हिंदुस्तान की जनता सच्चाई को समझती है, सूंख पाती है और मोधी जी आप जितना छुपना चाहते हैं, छुप जाएए आप जितना भागणा चाहते हैं, भाग जाएए, आप नहीं बच सकते, जिस दिन इस पर इंक्वाइरी हो गई, जिस दिन राफाइल मामले प यह लोड़ी